हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक और नई वीडियो में। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये HP का नेवर स्टॉप लेजर प्रिंटर है। आपके पास में यही प्रिंटर है, लेकिन इस प्रिंटर में यहाँ पे इंडिकेटर लेवल में ये जो ऑरेंज लाइट आपको जलता हुआ नजर आए तो आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, जानेंगे इस वीडियो में। ये सभी चीज़ देखने के लिए वीडियो पे बने रहे। चलिए वीडियो करते हैं शुरू। तो सबसे पहले आप यहाँ पे मॉडल नंबर वगैरह आप देख लीजिए। ये जो है मॉडल इसका HP never stop laser M F P बारह सौ ए। अब ये इसका जो मॉडल नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। तो बारह सौ ए के बाद में जो भी आपका सीरीज वगैरह देखने को मिला, सब में ये यहाँ पे एक प्रिंटर की जो आपको राइट साइड में एक कॉर्नर पे आपको ये इंडिकेटर देखने को मिला, ये रिफिल इंडिकेटर है। इससे आपको ये मालूम चलता है कि आपके जो प्रिंटर के जो ड्रम में आखिर कितना इंक है या कितना उसमें जो पाउडर है भरा हुआ, ये आपको यहाँ पे शो होता है। तो अब यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको जो ऑरेंज लाइट है, तो इसका मतलब है कि इसमें नाक के बराबर यानी कुछ भी नहीं है, ये पूरे खाली हो चुका है। इसका जो लेवल है काफ़ी नीचे गिर गया, इसीलिए ये इंडिकेटर आपको देखने को मिल रहा है ऑरेंज वाले। तो ऑरेंज वाले इंडिकेटर देखने को मिले तो आपको सबसे पहले ये प्रिंटर को रिफिल करना पड़ेगा। रिफिल करने के लिए कौन सा काम आप यहाँ पे रिफिल टोनर का उपयोग करेंगे, कितने नंबर का रिफिल टोनर का उपयोग करेंगे, जानेंगे इस वीडियो में। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है। अब जी ऑरेंज लाइट आपके जो प्रिंटर में ये ब्लिंक करना ये चालू हो जाए, जब भी आपको ये ऑरेंज लाइट आपको जलता हुआ आपके प्रिंटर में नजर आए तो समथिंग आप दो सौ तीन सौ पेज आप प्रिंट कर सकते हैं। लेकिन इस पर जो है आपका ऑरेंज लाइट जैसे आपको देखने को मिले तो आप इसमें रिफिल कर दीजिए, नहीं तो आपका जो टोनर है, इसका जो अंदर में जो ड्रम है वो ड्रम आपको ख़राब हो सकता है, क्योंकि ड्रम पे ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, हीट पड़ेगा, तो इसका जो कार्बन जो मैग्नेटिक है वो आपको ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए जैसे ये लाइट नज़र आए तो आप इसमें रिफिल करें। रिफिल टोनर आपको मैं एक बार दिखा दूँ कि रिफिल टोनर का जो मॉडल नंबर आपको कौन सा यूज करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं ये HP का जो जेन्यून है, आपको ओरिजिनली पीस आप यूज करिएगा, क्योंकि ये कॉस्टली प्रिंटर है, तो आप लोकल फोकल जो मार्केट से आप यूज करेंगे तो आपका जो ड्रम है हो सकता है तो वो भी ख़राब आपका हो जाए। तो सबसे अच्छा है कि इसका जो इनका जो प्रॉपर है, प्रॉपर चीज़ ही यूज करिए। या आपको मार्केट में चौदह सौ से पंद्रह सौ के बीच में आपको जीएसटी वगैरह इंक्लूडिंग आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो प्रिंट है सत्रह सौ पैंसठ रुपये, लेकिन आपको ये मुझे जो फिलहाल में पड़ा है ये चौदह सौ तीस रुपये, जीएसटी वगैरह सारे इंक्लूड है इसमें। आप जो मॉडल नंबर आपको देखने को मिला है एक सौ तीन ए डी। अब यहाँ पे देख सकते हैं ये जो मॉडल है यही वाले मॉडल इसमें काम करेगा, एक सौ तीन ए बोलेंगे वो समझ जाएगा। तो ये वाले आप रिफिल टोनर उपयोग करेंगे। ये वाले बॉक्स में आपको दो रिफिल टोनर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जैसे एक रिफिल करेंगे इसमें तो ये वाले एक इंडिकेटर आपको वाइट हो जाएगा, साथ ही दूसरा जैसे रिफिल करेंगे तो इसमें आपको ये दोनों इंडिकेटर वाइट हो जाएगा। तो एक बार ये रिफिल करेंगे, इसके अंदर दो रिफिल टोनर है। एक बार इंडी ये जो है रिफिल करने के बाद में आप फाइव यानी पाँच हज़ार पेज आप प्रिंट कर सकते हैं लगातार। आप पाँच हज़ार पेज के आसपास प्रिंट कर सकते हैं। दूसरा कि जैसे आपने एक ही टोनर आपने यूज किया तो 2000 से लेके 2500 के बीच में आप प्रिंट कर सकते हैं। ये होता है कि प्रिंट की क्वालिटी क्वालिटी पर होता है, जैसे ज़्यादा डार्क लेंगे तो थोड़ा कम आपको प्रिंटिंग का जो पेपर आपको देखने को मिलेगा। आप लाइट में प्रिंट करते हैं तो आपको जो है ये जो पेपर खुद ऑटोमेटिक वो बढ़ता चला जाएगा। ये हो गया। तो जब भी आपके प्रिंटर में ये शो हो तो आप सिंपली आप क्या करेंगे, अपने प्रिंटर को रिफिल करेंगे। इस पे यदि हम प्रिंटर करेंगे, ये जो प्रिंट वगैरह करेंगे इस वाले इंडिकेटर पे यदि आ गया आपके प्रिंटर, लेकिन हम प्रिंट इनमें कर रहे हैं तो आपका जो ड्रम है, एक बार मैं आपको ड्रम दिखा देता हूँ, वो ड्रम आपका हो सकता है तो ये ख़राब भी हो सकता है। ये जो ड्रम है ये ड्रम आपको ख़राब हो जाएगा। ये जैसे ख़राब होगा तो समथिंग आप मान लीजिए कि आपको ये पाँच हज़ार से छः हज़ार के बीच में ये खर्च आपको बढ़ा देगा। तो जब भी आप के प्रिंटर में ये जो है लाइट आपको ऑरेंज लाइट देखने को मिलेगा तो सिंपली आप क्या करेंगे, अपने प्रिंटर को रिफिल करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, जानेंगे अगले वीडियो में कि रिफिल हमें कैसे करना है।